नमस्कार मित्रों, स्वागत है फिर से एक बार आपका। मैं हूं Pankaj Deshpande, आपका अकाउंटिंग फ्रेंड, और आज हम जिस विषय के बारे में बात कर रहे हैं ये विषय भी ऐसा है जिसमें बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होता है। बहुत सारे अकाउंटेंट्स, बहुत सारे ओनर्स, उन्हें ये पता ही नहीं होता है कि authorised capital, issued capital, subscribe capital और Paid Up Capital, इसका एग्जैक्ट मीनिंग क्या है, इसका अर्थ क्या है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि अकाउंटिंग ट्रीटमेंट में कौन से Capital का किस तरह से अकाउंटिंग ट्रीटमेंट होता है, तो ये भी जानकारी बहुत सारे लोगों को नहीं होती है। ये मेरा अनुभव है, इसीलिए मैंने ये सोचा कि इस चीज़ के ऊपर भी एक वीडियो बनाया जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अभी के अभी इसे सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबाइए ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन इसी तरह से मिलते रहे और आप सबसे पहले इन वीडियोस को देख के अपने नॉलेज को अपडेट कर सके। तो चलिए, Capital, सबसे पहला शब्द Capital है। Capital का मतलब क्या होता है आपको शायद मालूम होगा। Capital is owners money invested in the business. जो ओनर का पैसा बिजनेस में लगा होता है उसे हम कहते हैं Capital. इसके बाद में Share Capital, दूसरा सवाल, Share Capital क्या होता है? What is share capital? Capital of a private limited और Public Limited Company. तो प्राइवेट लिमिटेड या Public Limited कंपनीज है, इनमें Capital ये वर्ड के साथ में शेयर ये शब्द जोड़ा जाता है, उनके Capital को कहा जाता है Share Capital. जैसे पार्टनरशिप फर्म में पार्टनर्स Capital होता है, यहाँ पे शेयर होल्डर्स का Capital होता है, इसलिए इसे कहा जाता है Share Capital. अब Authorised Capital मतलब क्या? What is authorised capital? Authorised का हिंदी भाषा में अगर हम ट्रांसलेशन करना चाहे तो इसका मतलब होता है अधिकृत। तो अधिकृत Capital ये क्या होता है? Authorised capital is actually theoretical capital. Theoretical capital मतलब क्या? ये सिर्फ थ्योरी है, ये प्रैक्टिकल नहीं है। मतलब ये सिर्फ कागज पे लिखा हुआ Capital है। कागज पे लिखा हुआ Capital मतलब क्या कि it is upper limit of capital के किसी भी कंपनी का अगर Authorised Capital मान के चलिए 100 करोड़ रुपए है तो उसका Paid Up Capital 100 करोड़ रुपए से ऊपर नहीं जा सकता है। तो authorised capital is the upper limit of capital and it is used for calculation of registration fees. क्यों? क्योंकि आपको जब भी कंपनी रजिस्टर करना होता है तो आपको एक Authorised Capital declare करना होता है और Authorised Capital के ऊपर आपको रजिस्ट्रेशन फीस देनी होती है। तो ये रजिस्ट्रेशन फीस का कैलकुलेशन हमेशा Authorised Capital के बेसिस पे होता है और Authorised Capital का उपयोग अकाउंटिंग में कहीं नहीं होता है। आपकी जो बैलेंस शीट है, बैलेंस शीट में सिर्फ लिखा जाता है ये एज अ टेक्स्ट फॉर्मेट, सिर्फ टेक्स्ट के तौर पर लिखा जाता है, इसका कोई अकाउंटिंग इंपैक्ट नहीं होता है, इसकी कोई डबल एंट्री नहीं होती है और इसकी वजह से आपके बैलेंस शीट की टोटल भी चेंज नहीं होती है। तो बैलेंस शीट में सिर्फ ये टेक्स्ट के जैसा लिखा जाता है कि authorised capital of company is so and so, बस इसके अलावा कुछ नहीं होता है। Issued capital, what is issued capital? Issued capital मतलब होता है कि capital issued by company, authorised capital company का कुछ है, उसमें से कंपनी ने बेचने के लिए कितना निकाला है Capital. हो सकता है 100 करोड़ है और 100 करोड़ में से पूरा का पूरा बेचने के लिए निकाल दिया, या फिर 100 करोड़ में से 80 करोड़ बेचने के लिए निकाला। तो Issued Capital का मतलब होता है कि Capital इशूड बाय कंपनी और शेयर्स ऑफर्ड फॉर सेल, मतलब बेचने के लिए कितने रुपए का Capital कंपनी ने निकाला है, तो ये रहता है Issued Capital. इसके साथ ही एक बात आप हमेशा याद रखिए कि it shall always be less than और इक्वल टू Authorized capital. तो Authorized Capital मतलब अपर लिमिट है, सब कुछ इसके नीचे रहने वाला है, या तो बराबर रहेगा या तो नीचे रहेगा, इसके ऊपर कुछ नहीं जा सकता है। अब Subscribed Capital, इसके बाद की स्टेप। Subscribed Capital मतलब क्या है? Amount of shares purchased by people और जनरल पब्लिक। तो जनरल पब्लिक को जब आपने Share Capital इशू किया तो उन्होंने खरीदा कितना, तो हो सकता है पूरा का पूरा खरीद लिया, हो सकता है 90% खरीदा, हो सकता है 80% खरीदा। तो it is actually capital subscribed by the people. तो शेयर होल्डर ने कितने रुपए का Capital खरीदा है, ये होगा आपका Subscribed Capital. और ये Capital भी हमेशा याद रखिए, it shall always be less than और इक्वल टू Issued Capital. मतलब आपने अगर 100 रुपए का शेयर इशू किया तो लोग मैक्सिमम 100 रुपए का ही शेयर खरीद सकते हैं ना, 120 का तो खरीद नहीं सकते। तो 100 रुपए के 100 शेयर्स आपने खरीद बेचे हैं, मार्केट में बेचने के लिए निकाले, तो हो सकता है 80 शेयर बिके, 90 शेयर बिक गए आपके। तो ये जो Capital है आपका Subscribed Capital, ये Issued Capital से कम ही रहेगा या तो इक्वल रहेगा। इसके बाद में एक और Capital है, वो है paid up capital. Paid up capital मतलब क्या है? Amount of money paid by share holders towards purchase of shares. Share holder ने जितने रुपए के शेयर्स खरीदे हैं उसमें से कितना रुपया पे किया है, तो पे जितना किया है वो हो जाएगा आपका Paid Up Capital. मतलब ये एक्चुअल पैसा है जो कि कंपनी के पास आता है और ये जो एक्चुअल पैसा है ये आपके बैलेंस शीट में आएगा, इसकी अकाउंटिंग एंट्री भी होगी, याद रखिए। अब एक बात और आप याद रखिए यहाँ पे, it shall always be less than और इक्वल टू Subscribed Capital. मतलब Subscribed Capital जितना है, Paid Up Capital या तो उतना ही रहेगा या तो उससे कम रहेगा, उससे ज़्यादा तो कभी हो नहीं सकता है।
अब ये फ्लो जो है, ये फ्लो हम एक बार पूरी तरह से समझ लेते हैं, ये फ्लो कैसा रहेगा। तो ये फ्लो में सबसे पहले क्या है, सबसे पहले है Authorised Capital, उसके बाद में है Issued Capital, उसके बाद में है Subscribed Capital और उसके बाद में है Paid Up Capital. अब हम मान के चलते हैं कि 100 करोड़ का Capital किसी कंपनी ने 100 करोड़ का Capital किसी ने Authorised Capital किया है। जब कंपनी रजिस्टर की तो 100 करोड़ रुपए का Capital Authorised Capital के तौर पे वहां पे लिखा है और इसके ऊपर रजिस्ट्रेशन फीस भी भर दी है। अब इसके बाद की स्टेप रहेगी इशू करने की। अब कंपनी का मूड है, कंपनी को फिलहाल 100 करोड़ रुपए की जरूरत नहीं है, तो कंपनी क्या कहेगी कि हमको अभी फिलहाल 50 करोड़ की ही जरूरत है, तो हम पब्लिक को 50 करोड़ रुपए के शेयर्स बेचेंगे, पब्लिक 50 करोड़ रुपए की शेयर्स खरीदेंगी और वो फिर हमारे पास पैसा आ जाएगा। 50 करोड़ रुपए का शेयर इशू किया है कंपनी ने, तो ये हो गया Issued Capital. इसके बाद में पब्लिक ने जो खरीदा है, लोगों ने जो खरीदा है, शेयर होल्डर्स ने खरीदा है, ये 45 करोड़ के ही शेयर खरीदे, 5 करोड़ के शेयर बिके नहीं है। ये कुछ थियोरेटिकल बातें मैं आपसे कर रहा हूं, प्रैक्टिकल में भी इस तरह से हो सकता है। कभी कभी शेयर्स के इशू जो है वो ओवर सब्सक्राइब भी होते हैं, मतलब मैंने 50 करोड़ रुपए का शेयर इशू किया और लोगों ने 60 करोड़ के लिए एप्लीकेशन कर दिए, ये भी हो सकता है। और कभी कभी एप्लीकेशन कम के लिए भी आ सकते हैं। तो यहाँ पे ऐसा हुआ है कि 50 करोड़ रुपए के शेयर्स हमने मार्केट में बेचने के लिए निकाले, उसमें से 45 करोड़ रुपए के शेयर खरीदने के लिए ही लोगों के एप्लीकेशन आ गए हैं, आवेदन पत्र आ गए हैं। अब इसमें से ये जो 45 करोड़ है, इसमें से कंपनी ने शेयर होल्डर्स से अभी के लिए सिर्फ 30 करोड़ रुपए ही बुलाए हैं। कंपनी ने शेयर होल्डर्स को कहा है कि आप अभी के लिए पूरा पैसा हमें मत दीजिए, जितना हम मांग रहे हैं उतना ही पैसा हमें दीजिए, बाकी का पैसा जब हमें ज़रूरत होगी, कंपनी को ज़रूरत होगी, तब हम आपसे मांग लेंगे, तब आप देना। तो यहाँ पे देखिए आप, ये जो आप यहाँ पे पूरा फ्लो देख रहे हैं, ये फ्लो में आप देखिए सबसे ऊपर है Authorised Capital, उसके बाद है Issued Capital, उसके बाद Subscribed Capital और उसके बाद Paid Up Capital. अब मैं आपको एक और चीज़ यहाँ पे बताना चाहता हूँ। आप चाहे अकाउंटेंट हो चाहे बिजनेस ओनर हो, आप एक बात क्लियर समझ लीजिए कि बैलेंस शीट के ऊपर या फिर अकाउंटिंग के ऊपर असर करने वाली जो चीज़ है वो सिर्फ Paid Up Capital है। ऊपर की जो तीन तरह के Capital है, issued capital, authorised capital, subscribed capital, इसका कोई अकाउंटिंग इंपैक्ट नहीं होता है, इसमें आपकी बैलेंस शीट पे कोई असर नहीं होता है। तो याद रखिए कि ये सिर्फ 30 करोड़ रुपए जो है इसकी ही अकाउंटिंग एंट्री होने वाली है, बाकी ऊपर के जो कैपिटल्स है इनकी कोई अकाउंटिंग एंट्री नहीं होगी। तो मित्रों, ये था हमारा आज का छोटा सा सेशन कंपनी के Capital के बारे में। मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया है तो आप इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसे ज़रूर शेयर कीजिए। ज्ञान और खुशी बांटने से बढ़ती है, आपको मालूम है। Thank you very much for watching this video till end. Have a nice day and all the best.